दोस्तों अगर आप mutual fund में investment करते हो तो आज की वीडियो बिल्कुल आपके लिए, आपने सही वीडियो पे क्लिक करा है। तो दोस्तों मेरे पास आज एक कमेंट आया है सत्यम जी का, उनने मुझसे बोला है सर अगर हम 20 साल तक एसआईपी करते हैं और बीच में एसआईपी बंद करके mutual fund में ही रहने दें पैसे को और बैंक में ऑटो पे एक्टिव है तो उस टाइम क्या हमारा पैसा लमसम में बदल जाएगा और क्या इंस्टॉलमेंट नहीं पे करने पे बैंक हमसे कोई चार्ज लेगा या नहीं। तो दोस्तों जो ये क्वेश्चन है वो काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसको थोड़ा डिवाइड करूंगा, देन इसके टुकड़े करके आपको इजी वे में बताऊंगा जिससे आसानी से आपको समझ में आ सके। तो दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि mutual fund से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। एंड दोस्तों आज एक गुड न्यूज़ भी है दोस्तों, फाइनली दोस्तों हमारा जो चैनल है वो मोनिटाइज हो गया है। दोस्तों मैंने कल चैनल को मोनिटाइज पे लगाया था एंड दोस्तों ट्वेंटी फोर आवर्स को ही दोस्तों हमारा जो चैनल है वो मोनेटाइज हो गया है। तो दोस्तों ये सब अभी की आपकी वजह से हुआ है दोस्तों, आपने इतना प्यार करा, इतना सपोर्ट करा है उसके वजह से। तो दोस्तों ये सफ़र ऐसा ही चलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे देखो मैं दो तरीके से आपको बताऊंगा, दो तरीके से बताऊंगा। पहली चीज़ तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं दोस्तों, देखो ये हो गया हमारा बैंक, ये हो गया हमारा दोस्तों mutual fund एमएफ, ठीक है। दोस्तों बैंक में दो तरीके से investment होते हैं, एक होता है एफडी, दूसरा होता है दोस्तों हमारा आरडी। अब दोस्तों हमारा जो एफडी और आरडी होता है इसमें क्या होता है दोस्तों, एक फिक्स टाइम पीरियड रहता है कि एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, ठीक है। जैसे सपोज कर लीजिए पंद्रह साल के लिए आपने एफडी करी तो पंद्रह साल बाद क्या होगा दोस्तों, आपको मैच्योरिटी का जो पैसा होगा वो ऑटोमेटिक आपके बैंक में आ जाएगा, ठीक है। आरडी में क्या होता है दोस्तों, हम मंथली इंस्टॉलमेंट पे करते हैं, ठीक है। उसमें भी एक फिक्स टाइम पीरियड रहता है कि दस साल के लिए करनी है, बीस साल के लिए करनी है, पच्चीस साल के लिए करनी है। जितने टाइम पीरियड आप सेलेक्ट करोगे उस टाइम पीरियड को कंप्लीट होते के साथ ही जो भी मैच्योरिटी का अमाउंट होगा वो आपके बैंक में आ जाएगा। लेकिन दोस्तों हमारा जो mutual fund होता है, mutual fund में दोस्तों मैच्योरिटी का कोई काम नहीं होता है। mutual fund आपको ये बोलता है आज आपने mutual fund में investment करा, दो तीन दिन में आपको यूनिट अलॉट हो जाएंगे। यूनिट अलॉट होने के बाद आपका जब मन हो एसआईपी आप एसआईपी से आप निकल सकते हो, एसआईपी से पैसे को निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ देख लीजिए दोस्तों, इसमें हमारा जो मैच्योरिटी वाला काम है वो नहीं है। अब सर यूँ बोल रहे हैं हमारे सत्यम जी कि 20 साल के लिए हम investment करना चाहते हैं, लेकिन बीच में ही हमने पैसे को, बीच में हमने एसआईपी बंद कर दी। तो यहाँ पे देखो दो तरीके हैं। देखो 20 साल के लिए आप करना चाहते हो, सपोज कर लीजिए आपने 15 साल तक एसआईपी को पे करा, ऑटो पे से पे करा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, इसको हम लेके चलेंगे। ऑटो पे से आपने पे करा है और मंथली हमारी एसआईपी कितने की है दोस्तों, मान लीजिए हज़ार रुपये की हमारी एसआईपी है, मंथली हज़ार रुपये की हमारी एसआईपी है, ठीक है। तो दोस्तों अब हम ये चाहते हैं कि जो हमारे पाँच साल बचे हैं, ठीक है, इसमें हमने हमारी एसआईपी को पे नहीं करा है, ठीक है, और हम ये चाहते हैं कि हमारा जो mutual fund में जो पैसा पड़ा है, जितना भी हमको रिटर्न मिला है और जितने भी हमने पे करा है वो सारा पैसा पड़े रहने दें। तो उस कंडीशन में क्या होगा, क्योंकि दोस्तों ऑटो पे हमारा लगा हुआ है, तो उस कंडीशन में क्या बैंक हमसे कोई चार्ज लेगा या नहीं लेगा।
हमारा पैसा लमसम में कन्वर्ट होगा या नहीं। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए 20 साल की एसआईपी है, 15 साल तक आपने एसआईपी को पे करा है। अब टोटल आपका पैसा राउंड फिगर में आप मान लीजिए आपका टोटल हो गया 10 लाख रुपए। मान लीजिए दोस्तों 10 लाख रुपए टोटल 15 साल में आपका पैसा जमा हो गया है, ठीक है, mutual fund में आपका पड़ा हुआ है। अब इसमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अब मान लीजिए मान लीजिए कि अब आप ये सोच रहे हैं कि यार मैं एसआईपी पे नहीं कर सकता, अब मेरी कैपेबिलिटी नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ेगा, हमारी जो एसआईपी है, हमारी दोस्तों जो एसआईपी है उसको आपको क्या करना पड़ेगा, कैंसिल करना पड़ेगा। वहां पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे दोस्तों, एक मिलेगा कैंसिल का। दोस्तों जैसे आप एसआईपी कैंसिल करोगे, एसआईपी कैंसिल करोगे तो उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि मनी का विड्रॉ का, मनी रिडीम का। दोस्तों एसआईपी कैंसिल का मतलब का ये होता है कि हमने एसआईपी कैंसिल कर दिया, अब हम एसआईपी पे नहीं करना चाहते, ठीक है, लेकिन mutual fund वाले सेक्शन में पैसा आपका पड़ा रहेगा। वो पैसा कब तक पड़ा रहेगा, जब तक आप आपके मनी का विड्रॉ नहीं कर लेते, ठीक है। एसआईपी कैंसिल करने का, एसआईपी डिलीट करने का मतलब ये नहीं है कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा, ठीक है। जब तक आप आपके मनी का विड्रॉ नहीं करते हो तब तक आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आएगा। इसलिए आपको क्या करना है, पंद्रह साल तक आपने पे कर ली, उसके बाद आप क्या करो, आपकी एसआईपी है उसको कैंसिल कर दो, सिंपली एसआईपी को कैंसिल कर दो। कैंसिल करने के बाद क्या होगा, एसआईपी को कैंसिल करने के बाद क्या होगा कि हमारा जो ऑटो पे लगा हुआ है, ठीक है, कैंसिल कर दी, इसलिए हमारी जो इंस्टॉलमेंट है वो अब उसकी कोई डेट आएगी नहीं। अब इंस्टॉलमेंट की कोई डेट आएगी नहीं तो हमारा जो ऑटो पे है ये वर्क करेगा नहीं, इसलिए बैंक आपसे कोई चार्ज लेगा नहीं, ठीक है। तो आप ये कर लेना। इसके बाद क्या होगा, सपोज कर लीजिए आपने कैंसिल कर दी, अब mutual fund वाले सेक्शन में आपके पास जो भी पैसा पड़ा है, सपोज कर लीजिए दस लाख रुपए पड़ा है, अब सपोज कर लीजिए आप इसको पड़ा रहने देते हैं पाँच साल दस साल जितने साल के लिए आप पड़े रहने दे सकते हैं। तो क्या होगा दोस्तों, मार्केट के हिसाब से मार्केट अगर डाउन जाता है तो ये पैसा भी डाउन जाएगा, अगर अगर मार्केट अप जाता है तो ये पैसा भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है दोस्तों। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं, अगर मान लीजिए आपने 20 साल के लिए करना चाहते हो, 15 साल तक आपने एसआईपी को पे करा, अब आप उसके बाद आपने क्या करा, स्किप पे स्किप करते जा रहे हो। देखो स्किप भी एक लिमिट तक कर सकते हो आप, ज़्यादा स्किप नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, पंद्रह साल तक आपने पे कर दी, उसके बाद आप पे नहीं करना चाहते हो, लेकिन आपने क्या सोचा, बोले रहने दे यार मैं तो स्किप करता जाऊंगा, तो ज़्यादा आप स्किप भी नहीं कर सकते हो। अगर आप स्किप नहीं करोगे और कभी बाई चांस आप भूल गए, ठीक है, और ज़्यादा स्किप भी नहीं कर सकते हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा दोस्तों, बैंक तो अपना काम करेगा ही, जैसी डेट आएगी तो बैंक अपना काम करेगा, तो बैंक तो आपसे चार्जेस लेगा ही, चाहे एएमसी आपसे कोई चार्ज नहीं ले, लेकिन बैंक आपसे चार्ज लेगा क्योंकि बैंक आपके लिए काम कर रहा है, ठीक है। इसलिए इन चीज़ों से बचने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली अगर आप एसआईपी नहीं पे कर सकते हो तो सीधे सीधे जाओ एसआईपी को कैंसिल कर दो। एसआईपी को कैंसिल करने के बाद दोस्तों आप बिल्कुल फ्री हो, आपका मन हो जब बैंक से mutual fund वाले सेक्शन से पैसा निकालो, बैंक में डालो, मन नहीं है तो पड़े रहने दो, उस पर ब्याज बनने दो, ठीक है। तो ये छोटी सी जानकारी थी दोस्तों, ठीक है। दोस्तों अक्सर ये Problem सबको होती है, ये छोटी सी जानकारी है, लेकिन दोस्तों अगर investment करते हो लॉन्ग टाइम के लिए तो बहुत बड़ी Problem आपके लिए क्रिएट कर देता है अगर आप ये चीज़ नहीं समझते हो तो। इसलिए मैंने इस टॉपिक पे वीडियो बनाया है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, जय श्री श्याम, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।